तो इस्लाम हूं एकम मेरा नाम मारिया ज्याय और मैं ये 2023 में पीप्यस्जी के तुरूर एज लेक्श्रा रिकॉमेंड होई हूँ मेरा B.S. जी सी उनिवस्टी लाहोर से था मेरी स्पैस्चलाइजेशन और गैनिक कमिस्ट्री थी और फिर हार मैं जी सी उनिवस्टी लाहोर से ही एंफिल कर रहे हूँ यह मेरी first attempt थी, test की तो इतना कोई clear idea नहीं था मुझे कि मुझे कहां से start करना चाहिए मैंने basic से start किया था, मैंने 9th की chemistry को follow किया था फिर मैं first second year की तरफ गई थी उसके बाद मैंने BS की, जितने भी हमने BS में branches पढ़नी थी सारी chemistry की, उन सब को go through किया था उसके बाद कुछ YouTube चैनल से जिनोंने मुझे बहुत हल्प किया और मैं सर जनेत का चैनल था, सर कासिम मही का चैनल था उसके लावा learn to lead with Orwa और drop the bass with Sana इनके चैनल ने मुझे बहुत हल्प किया test में भी और interview में भी उसके बाद मेरा interview 30 December को था और interview के कोई 5 दिन पहले आपको वैसी दाता है तो आपको तयारी उसे सहाब से पहले करने पड़ती है तो मैंने December की मिन्ट में जाके तयारी चुट की थी मैंने जो है जितने notes पनाया वे थे test की तयारी के लिए उनको पहले read out किया था सबको उसके बाद मैंने अपनी specialization को अच्छे से करके गई थी क्योंकि वो interview में आप से कुछ भी पोच सकते हैं interview में जैसे ही मैं enter हुई मुझे chair मैंने कहा कि welcome to BPSC बेटा उसके बाद उन्होंने थोड़ा मेरा intro लिया थोड़ा सा पूचा कि आप आज कल क्या करती है mostly मेरा interview उड़ो में हुआ था उन्होंने ने मुझे से पूचा कि आप आज कल क्या करती है उसके बाद उन्होंने कहा बेटा आपको fatty acids के बारे में पता है मैंने निका जी उन्होंने मुझे से definition पूची की उन्हेंने पूछा कि आपने अने अने टिकल कमिस्टी पड़ी है फिर उसके लिडेटिव ने ने question कि जैसे पहला question था कि what is chromatography उसके बाद उन्हेंने मुझसे पूछा कि TLC और paper chromatography क्या होती है वाद दोनों में difference पूछा फिर उसके बाद उन्हेंने कहा कि what type of interaction interactions are responsible for distributing sleut and solvert on the paper chromatography उसके बाद वो जैसे मैंने अंसर दिये वो satisfied हो गई थी उसके बाद जो उन्हें मुझे मेल subject specialist पेटे हुए थे उनकी तरफ रफर कर दिया वो जो थे बहुत serious type के थे उनके expression नहीं बदा रहे थे उन्हें बहुत कम questioning की लेकिन वह जादा उन्होंने मुझे confused कि उन्होंने questioning बहुत easy थे उन्होंने पूछा था के difference between hygroscopic and dilequoscent with examples मैंने बता दिया उसके बाद उन्होंने पूछा कि why lead is placed in two groups this art analysis में से उन्होंने पूछा था मैंने answer किया लेकिन वो satisfy नहीं हो रहे थे इतना educated panel होता है आप उनके सामने ऐसे ही नहीं कुछ पर बोल सकते हैं तो इस सब अल्ला की तरफ से ही होता है पर उन्होंने तीसरा question किया कि amino benzin जो है वो directly benzin से बन जाती है तो मैंने का नहीं उन्होंने का कि क्यों नहीं बनती तो मैंने का कि direct reaction नहीं होता पहले नाइट्रो बेंजीन बनती है फिर उनने मुझे कहा कि आप reaction प्लीज जो है वो लिखके दिखाया मैंने को लिखके दिखाया उसके बाद भी उनके expression ऐसे थे कि जैसे मैं गलत बता रही हूं उसके बाद उनने मुझे बस आखरी स्वाल किया था वो था कि यहां पर आगे मैं गन्फियूज होगी मैंने बोला कि water and power उसके बाद मुझे डीए का confirm नहीं हो रहा था तो मैंने बोल दिया sorry sir तो चेर मैंने कहा it's okay बेटा आप जा सकते हैं इस moment पर मुझे लगा था कि मैं भी मतब मैं सेलेक्ट नहीं हो पाऊंगी लेकिन जो अल्ला को मनजोर होता है वो ही होता है बस इंजान को अपनी मेहनत को जो है वो जारी रखना चाहिए उसके बाद अल्ला पर भरोसा होना चा चाहिए बेसिक जो है वो आपकी क्लियर होनी चाहिए उसके लिए आपको नाइट एंट फार्स सेकंडियर की कमिस्ट्री बहुत अच्छी तर आनी चाहिए उसके बाद भी एसके तरफ जाएं क्योंकि इंट्रिव वो आपसे जर्नल क्वेस्टनिंग करते हैं मुस्ती मुस् झाल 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 झाल